राधे राधे, जय श्री कृष्णा, जय हो श्री राधा दामोदर भगवान की जय। आइए अब हम कार्तिक मास में सुनी जाने वाली प्रमुख प्रमुख कहानियाँ सुनते हैं। कार्तिक मास के नहाने की पहली कहानी। एक राजा के दो रानियां थी। बड़ी रानी बड़ी ही धार्मिक प्रवृत्ति की थी, जबकि छोटी रानी बहुत सुंदर थी। वह राजा की अति प्रिय थी। छोटी रानी के दो पुत्र थे। दोनों रानियां अलग-अलग महल में रहती थी। एक बार जब कार्तिक का महीना आया तो बड़ी रानी ने कार्तिक स्नान और व्रत करने का नियम लिया। तब बड़ी रानी को कार्तिक मास का महात्म्य और कथा कहानियाँ सुनाने के लिए राज दरबार के पुरोहित की पत्नी उनके महल में आने लगी। इस तरह कार्तिक मास के सात आठ दिन निकल गए। एक दिन छोटी रानी ने बड़ी रानी के महल में पुरोहितानी को निकलते हुए देख लिया तो उन्होंने दासी को बुला करके पुरोहितानी को अपने महल में बुलवाया। छोटी रानी ने पुरोहितानी के आते ही पूछा कि अरे ब्राह्मणी, तू बड़ी रानी के महल में क्यों और किस लिए जाती है? पूरी बात सच सच बताना, नहीं तो मैं राजा जी से कहकर तुझे और तेरे पति को नगर से धक्के मारकर निकलवा दूंगी। पुरोहितानी जानती थी कि राजा जी छोटी रानी की हर बात को मानते हैं, तो यह वह सुनते ही डर गई। पुरोहितानी घबराती घबराती बोली कि महारानी जी, बड़ी रानी कार्तिक मास का स्नान और व्रत कर रही है। मैं उन्हें कार्तिक मास का महात्म्य और कथा कहानियाँ सुनाने के लिए आती हूँ। छोटी रानी ने पूछा कि कार्तिक स्नान और व्रत करने से क्या होता है, इसका क्या फल मिलता है? तो पुरोहितानी बोली कि महारानी जी, कार्तिक स्नान और व्रत करने से मनुष्य को मन वांछित फल की प्राप्ति होती है, सुहागिनों का सुहाग अखंड रहता है, निसंतानों को संतान सुख की प्राप्ति होती है, रोगी को निरोगी काया मिलती है, कुंवारों के ब्याह होते हैं, नौकरी चाहने वाले को नौकरी, धन चाहने वाले को धन मिलता है। यह सुनने के बाद छोटी रानी ने पुरोहितानी से कहा कि बड़ी रानी तुझे दक्षिणा में क्या देती है? तो पुरोहितानी ने कहा कि वो रोज मुझे एक चांदी का सिक्का देती है। यह सुनने के बाद छोटी रानी ने पुरोहितानी से कहा कि अब तुम जाओ। पुरोहितानी के जाने के बाद छोटी रानी नाराज होकर कोप भवन में जाकर बैठ गई। शाम को रोज की तरह राजा शिकार खेलकर छोटी रानी के महल में आए और छोटी रानी को कोप भवन में बैठे हुए देखा।
तो राजा को आशंका हुई। राजा ने बांदियों और दासियों को बुलाकर के पूछा कि छोटी रानी के पास आज कौन आया था और क्या बात हुई जो छोटी रानी को भवन में बैठी है। तब दासियों और बांदियों ने राजा को पूरी बात बता दी। फिर राजा छोटी रानी के पास गए और नाराजगी दूर करने की कोशिश करने लगे, लेकिन छोटी रानी थी कि वो मान ही नहीं रही थी। छोटी रानी ने कहा कि हे महाराज, मेरी नाराजगी तो अब तभी दूर होगी जब आप बड़ी रानी से उनके जेवर का बक्सा मंगवा लेंगे। मुझे तो बड़ी रानी के जेवर का बक्सा चाहिए, तभी मेरी नाराजगी दूर होगी। राजा ने छोटी रानी को बहुत समझाया कि हे रानी, वो गहना और सोना और चांदी तो उसी के पीहर वालों ने उसे दिया था, उस पर मेरा अब कोई अधिकार नहीं है। जो जेवर और गहने मैंने उसे दिए थे वो तो तुमने पहले ही मंगवा लिए। लेकिन छोटी रानी फिर भी जिद पर अड़ गई। फिर राजा ने दासी को भेजकर बड़ी रानी से सारे जेवर और सोने चांदी के सिक्के का बक्सा मंगवा लिया। बड़ी रानी ने सारे जेवर और सोने चांदी के सिक्के एक संदूक में रखे और राजा के पास भिजवा दिए। उसी रात्रि को बड़ी रानी सोच में पड़ गई कि अब मैं पुरोहितानी को कार्तिक मास की कथा कहानियाँ और महात्म्य सुनने के बाद दक्षिणा में क्या दूंगी। पूरी रात बड़ी रानी सोचती रही और दुखी होती रही। तभी बड़ी रानी को याद आया कि उसके महल के पिछवाड़े में उसने बाजरे की फसल खुद दासी के साथ मिलकर उगाई थी। उसी फसल की चार बोरियां बाजरे की रखी है। तो बड़ी रानी अब रोज एक कटोरा बाजरा भरकर पुरोहितानी को दक्षिणा में देने लगी। लेकिन पुरोहितानी को दक्षिणा में बाजरी लेना अच्छा नहीं लगा, तो वह उस बाजरी को अपने घर के अनाज कक्ष में एक कोने में रखने लगी। धीरे धीरे बड़ी रानी के सत के प्रताप व कार्तिक स्नान के फल के प्रताप से दक्षिणा में पुरोहितानी को दी गई बाजरी सोने में बदल गई। लेकिन पुरोहितानी ने ढेर की तरफ देखा तक नहीं। इधर छोटी रानी और राजा के पास सारा राजकोष खाली हो गया। प्रजा के भूखे मरने की नौबत आ गई। तब एक दिन कार्तिक पूर्णिमा के दिन राजपुरोहित जी खुद के अनाज कक्ष में गए तो उसने देखा कि कक्ष के एक कोने में सोने की बाजरी का ढेर पड़ा है। उसने इसका कारण अपनी पत्नी से पूछा तो पत्नी को भी महान आश्चर्य हुआ। उसने पूरी सच्चाई बता दी।
पुरोहितानी ने अपने पति से कहा कि हे स्वामी, मैं बड़ी रानी को कार्तिक स्नान की कथा कहानियाँ और महात्म्य में सुनाने महल में जाती थी तो बड़ी रानी मुझे रोज दक्षिणा में एक कटोरी बाजरी देती थी, तो मैं उसी बाजरी को यहाँ लाकर डाल देती थी। हालांकि मुझे यह बाजरी दक्षिणा में लेना अच्छा नहीं लगा, इसीलिए उस बाजरी को मैं यहाँ कोने में डालने लगी। यह वही बाजरी है जो आज सोने में बदल गई है। राजपुरोहित ने सोने की बाजरी को एक बोरी में भरा और राजा के साथ अपनी पत्नी को लेकर महल में पहुंचा और राजा को पूरी बात बताई। तब राजा, छोटी रानी, पुरोहित जी और पुरोहितानी बड़ी रानी के महल में गए और राजा बड़ी रानी से पूछने लगे कि हे रानी, तुम कोई जादूगरनी हो या कोई टोने टोटके जानती हो जो तुम्हारी द्वारा जो तुम्हारे द्वारा दक्षिणा में दी गई बाजरी पुरोहितानी के घर जाते ही सोने की बाजरी में बदल गई। तभी वहां आकाशवाणी हुई। कार्तिक के राधा दामोदर जी बोले कि हे राजा, तूने और तेरी छोटी रानी ने बड़ी रानी के सारे गहने ले लिए, सारे चांदी के सिक्के ले लिए। अब बेचारी बड़ी रानी के पास पुरोहितानी को देने के लिए दक्षिणा में कुछ नहीं बचा, तो वह पुरोहितानी को एक कटोरी बाजरी देने लगी। लेकिन इस पुरोहितानी को भी दक्षिणा में बाजरी लेना पसंद नहीं आया, तो मैंने ही बड़ी रानी के कार्तिक स्नान और व्रत के स्नान के फल के रूप में बाजरी को सोने की किया है। यह सुनकर राजा, छोटी रानी और पुरोहितानी सबने बड़ी रानी से अपनी गलती की माफी मांगी। राजा, छोटी रानी, पुरोहित और पुरोहितानी सभी को कार्तिक स्नान की महिमा समझ में आ चुकी थी। तब राजा ने पूरी नगरी में यह ढिंडोरा पिटवा दिया कि सभी को कार्तिक मास में स्नान, व्रत और दान पुण्य करना चाहिए। उसके बाद जब दोबारा कार्तिक का महीना आया तो बड़ी रानी के साथ राजा, रानी, पुरोहित और पुरोहितानी ने भी कार्तिक मास का स्नान और व्रत किया। उस व्रत के प्रताप से वे सभी इस जीवन के सभी सुखों को भोग कर मरने के बाद वैकुंठ को प्राप्त हुए। जय हो कार्तिक के राधा दामोदर भगवान की जय। कार्तिक स्नान की कहानी। बात बहुत पुरानी है। एक गांव में एक विधवा महिला अपने बेटे के साथ रहती थी। दोनों माँ बेटे हर साल कार्तिक मास का स्नान और व्रत करते और हर साल ही व्रत का उद्यापन कर देते। इस तरह उन्हें तीन साल हो गए।
तब एक दिन बेटे ने अपनी माँ से पूछा कि माँ, तुम तो कहती थी कि कार्तिक मास का स्नान और व्रत करने से मन इच्छित फल मिलता है, लेकिन माँ, हम दोनों ने तीन साल तक कार्तिक मास का स्नान और व्रत किया, साथ ही हमने उद्यापन भी किया, लेकिन हमें तो व्रत का फल ही नहीं मिला। माँ ने कहा कि बेटा, एक न एक दिन जरूर मिल जाएगा। लेकिन बेटे को अपनी माँ की बात से तसल्ली नहीं हुई। वह बोला कि माँ, मैं भगवान को ढूंढने जा रहा हूँ। मैं भगवान से मिलकर पूछूंगा कि हमें कार्तिक मास के स्नान और व्रत का फल कब मिलेगा। माँ, अब मैं घर वापस तभी आऊँगा जब मुझे भगवान मिल जाएंगे। माँ ने बेटे को बहुत समझाया, लेकिन बेटा नहीं माना। तब माँ ने अपने बेटे को चार रोटी और गुड़ एक कपड़े में बांध कर के दे दिया और कहा कि बेटा, जब भूख लगे तो खा लेना। इस तरह बुढ़िया माई का बेटा भगवान से मिलने के लिए घर से निकल पड़ा। चलते चलते वह गांव से बाहर पहुंच गया। दूसरा गांव आ गया। तब उस गांव में एक सेठ तीन मंजिला मकान बनवा रहा था। उस सेठ के तीन बेटे थे। सबके लिए वह एक एक मंजिल का मकान बनाना चाहता था, लेकिन जैसे ही छत डालता वह तीन मंजिल का मकान भर भरा कर गिर जाता। मकान का काम पूरा ही नहीं हो रहा था। सेठ अपने टूटे मकान के मलबे के ऊपर उदास बैठा हुआ था कि तभी उधर से बुढ़िया का बेटा निकला। सेठ ने बुढ़िया के बेटे से पूछा कि बेटा, तुम कौन हो, कहाँ से आ रहे हो और इतनी जल्दी जल्दी में कहाँ जा रहे हो? तो बेटे ने सेठ जी से कहा कि सेठ जी, मैंने और मेरी माँ ने तीन साल तक कार्तिक मास का स्नान और व्रत किया। हर साल हमने व्रत का उद्यापन भी किया, लेकिन हमें कार्तिक मास के स्नान और व्रत का फल नहीं मिला। इसलिए मैं भगवान से मिलने जा रहा हूँ। मैं उनसे मिलकर पूछूंगा कि हमें कार्तिक मास के स्नान और व्रत का फल कब मिलेगा। तो सेठ जी बोला कि अरे भाई, अगर तुम्हें भगवान मिल जाए तो तुम मेरे दुख का निवारण भी पूछ लेना। मैं कई बरस से अपने तीन बेटों के लिए तीन मंजिला मकान बनवा रहा हूँ, लेकिन जैसे ही छत डलती है कि मकान भर भरा कर गिर जाता है। मैंने ऐसा कौन सा पाप कर दिया जिसके कारण मुझे ये दंड भुगतना पड़ रहा है? तो बुढ़िया के बेटे ने कहा कि जरूर पूछ लूँगा। तो सेठ ने बुढ़िया के बेटे से कहा, बेटा, अगर तुम मेरे दुख का निवारण पूछोगे तो भगवान तुम्हारा भला करेंगे। तो बुढ़िया के बेटे ने कहा कि अगर मुझे भगवान मिले तो मैं आपके दुख का निवारण भी पूछ लूँगा।
उसके बाद बुढ़िया का बेटा आगे चल दिया। आगे वह घने जंगल में पहुंच गया। वहां उसे एक सांप दिखाई दिया जिसकी पूंछ में आग लगी हुई थी। बुढ़िया के बेटे ने मिट्टी डालकर सांप की पूंछ में से आग बुझा दी। सांप की पूंछ में से आग बुझते ही सांप तो और भी ज्यादा क्रोधित हो गया। वह फुफकार भरकर बुढ़िया के बेटे की ओर झपटा और बोला कि अरे मूर्ख, मैं सौ बरस का बुढ़ा बीमार सर्प हूँ। मैं स्वयं मरने जा रहा था। मुझे इस दह से मुक्ति मिलने ही वाली थी कि तूने मुझे बचा लिया। तूने मुझे बचाकर अच्छा नहीं किया, अब मैं तुझे डसूंगा। तो बुढ़िया का बेटा हाथ जोड़कर सर्प देवता से विनती करने लगा कि हे नाग देवता, मैं भगवान से मिलने जा रहा हूँ। जब मैं वापस लौटूं तो आप मुझे खा जाना। तो सांप ने कहा कि मैं तुम्हें एक शर्त पर छोड़ सकता हूँ, अगर तुम्हें भगवान मिले तो तुम मेरे दुख का निवारण भी भगवान से पूछ कर आना। उनसे पूछना कि मुझे मुक्ति कब मिलेगी, मैं बहुत दुख भोग रहा हूँ, न मैं रेंग सकता हूँ न शिकार कर सकता हूँ। तो बुढ़िया के बेटे ने सांप को वचन दिया कि हे नाग देवता, अगर मुझे भगवान मिले तो मैं आपके दुख का निवारण भी पूछ लूँगा। उसके बाद बुढ़िया का बेटा आगे चल दिया। आगे उसे एक नदी दिखाई दी। बुढ़िया का बेटा जैसे ही नदी पार करने लगा तो उसकी टांग को एक मगरमच्छ ने पकड़ लिया। उसने भी वही कहा जो सांप ने कहा था कि अब मैं तुझे खाऊंगा। तो बुढ़िया का बेटा फिर से वही बोला कि हे मगरमच्छ भाई, हे मगरमच्छ भाई, मैं भगवान से मिलने जा रहा हूँ। जब मैं भगवान से मिलकर वापस लौटूं तो आप मुझे खा जाना। तो मगरमच्छ बोला कि हे भद्र पुरुष, अगर तुम मेरे दुख का निवारण भगवान से पूछ कर आओगे तो मैं तुम्हें नहीं खाऊंगा। हे भाई, तुम भगवान से पूछना कि मैं जल में रहता हूँ, जल में खाता हूँ, जल में सोता हूँ, फिर भी मेरे कंठ सूखे क्यों हैं? तब बुढ़िया के बेटे ने मगरमच्छ से कहा कि मैं आपके दुख का निवारण भगवान से जरूर पूछूंगा। फिर बुढ़िया का बेटा आगे चल दिया। तब विष्णु भगवान बैकुंठ में बैठे यह सब कुछ देख रहे थे। उन्हें बुढ़िया के बेटे के ऊपर दया आ गई। भगवान ने सोचा कि इसकी माँ विधवा है, घर पर इसका इंतजार कर रही है, अगर उसे कुछ हो गया तो मैं अपने भक्त का दुख कैसे देखूंगा। तब भगवान ने एक वृद्ध ब्राह्मण का रूप धरा और बुढ़िया के बेटे के मार्ग में आकर पीपल के पेड़ के नीचे चबूतरे पर आलती पालती मांडकर बैठ गए। तभी बुढ़िया का बेटा उधर से गुजरा। वृद्ध वेश में भगवान विष्णु ने बुढ़िया के बेटे से कहा कि अरे पुत्र, तू कौन है, कहाँ से आ रहा है और आगे कहाँ जा रहा है? तो बुढ़िया के बेटे ने पूरी बात बताई। तो वृद्ध वेश में भगवान विष्णु बोले कि हे पुत्र, हे पुत्र, क्या भगवान ढूंढने से मिलते हैं? और अगर तुम्हें भगवान मिल भी गए तो तुम उन्हें कैसे पहचानोगे? तो वह बोला कि मैं भगवान को जरूर पहचान लूंगा। शंख चक्र पद्मधारी, गले में वैजयंती माला, पीताम्बर ओढ़े हुए ऐसे हैं मेरे भगवान। तो वृद्ध ब्राह्मण ने कहा कि हे पुत्र, मैं ही भगवान हूँ, तू मांग, तुझे क्या चाहिए? तो बुढ़िया का बेटा बोला कि हे ईश्वर, आप मुझे साक्षात दर्शन दीजिए, शायद मेरी ही पूजा पाठ में कोई कमी रह गई होगी, इसीलिए आप मुझे दर्शन नहीं दे रहे। तभी भगवान ने साक्षात दर्शन दिए। बुढ़िया का बेटा भगवान के चरणों में गिर पड़ा और रोने लगा कि हे ईश्वर, मैंने और मेरी माँ ने तीन साल तक कार्तिक मास का स्नान और व्रत किया, लेकिन हमें कार्तिक मास के स्नान और व्रत का फल अभी तक नहीं मिला। तो भगवान ने कहा कि हे पुत्र, तू वापस तेरे घर जा, तेरी काकी के बच्ची होने वाली है, तू जाकर उससे पूछना, वही तुझे बताएगी कि तुझे कार्तिक मास के स्नान और व्रत का फल कब मिलेगा। फिर बुढ़िया के बेटे ने रास्ते में मिले सभी के दुखों का निवारण पूछा। तब भगवान ने सबके दुखों का निवारण बताया और उसे आशीर्वाद देकर अंतर्ध्यान हो गए। बुढ़िया का बेटा वापस घर की ओर चल दिया। तो सबसे पहले नदी आई। बुढ़िया का बेटा जैसे ही नदी के किनारे आया तो मगरमच्छ ने पूछा कि अरे भाई, क्या तुम्हें भगवान मिले? क्या तुमने मेरे दुख का निवारण पूछा? तो बुढ़िया का बेटा बोला कि हाँ मगरमच्छ भाई, मुझे भगवान के दर्शन हुए, मैंने आपके दुख का निवारण भी पूछ लिया है। हे मगरमच्छ भाई, आप अपने पूर्व जन्म के कर्मों का फल भोग रहे हो। पूर्व जन्म में आप वेद शास्त्र के प्रख्यात पंडित जी थे, लेकिन आपने अपने ज्ञान को किसी को नहीं बांटा, इसीलिए आपके गले में जलन होती रहती है। अगर आप अपना ज्ञान किसी को सुना दें तो आपकी जलन उसी समय शांत हो जाएगी। तो मगरमच्छ बोला कि अरे भाई, मुझे देख कर तो सब लोग डर कर भाग जाते हैं, मैं किसे अपना ज्ञान सुनाऊं? ऐसा करो, तुम ही मेरे वेद शास्त्र का ज्ञान सुन लो। फिर मगरमच्छ ने पूरे वेद शास्त्र का ज्ञान बुढ़िया के बेटे को दे दिया, जिससे उसी क्षण मगरमच्छ के गले में ठंडक पहुंच गई। मगरमच्छ ने बुढ़िया के बेटे को ढेरों आशीर्वाद दिया और नदी के गहरे जल में चला गया। बुढ़िया का बेटा वहां से आगे चला। आगे घने वन में वही सर्प मिला। जब बुढ़िया के बेटे ने नाग देवता के दुख का निवारण किया तो कहा कि हे नाग देवता, आपके पास दो घड़े सोने चांदी की मोहरें हैं, अगर आप उसका दान किसी गरीब जरूरतमंद को कर देंगे तो उसी क्षण आपको मुक्ति मिल जाएगी।
तब सांप भी वही बोला जो मगरमच्छ ने कहा था। सांप ने कहा कि अरे भाई, मुझे देख कर तो लोग भाग जाते हैं, मैं अपना धन किसे दूं? मैं अपना सारा धन तुम्हें ही दे देता हूँ। तुम दो घड़े सोने चांदी की मोहरों की ले लो, तुम्हारी वजह से मुझे दूसरा जन्म मिलेगा, इससे मैं तुम्हारा उपकार भी चुकता कर पाऊंगा। तुम ये सोने चांदी की मोहरें ले लो और मुझे मुक्त कर दो। इस तरह जैसे ही सांप ने दो घड़े सोने की अशर्फियों का बुढ़िया के बेटे को दिया, उसी क्षण उसे मुक्ति मिल गई। इस तरह बुढ़िया का बेटा ज्ञान और धन लेकर आगे चल दिया। आगे वही सेठ मिला। जैसे ही उस सेठ ने बुढ़िया के बेटे को देखा तो उसने पूछा कि अरे भाई, क्या तुम्हें भगवान मिले? क्या तुमने मेरे दुख का निवारण पूछा? तब बुढ़िया के बेटे ने सेठ जी से कहा कि हाँ सेठ जी, मुझे भगवान के दर्शन हुए, मैंने आपके दुखों का निवारण भी पूछ लिया है। भगवान कह रहे थे कि आप अपने कर्मों का फल भोग रहे हो। सेठ जी, आपका कोई छोटा भाई है, वह बहुत गरीब है, उसके एक विवाह लायक लड़की है। एक बार आपका भाई आपसे अपनी लड़की के विवाह के लिए धन मांगने आया था, लेकिन आपने उसे धन नहीं दिया। इसी का दोष आपको लगा है। अगर आप अपने भाई की लड़की का जिस दिन विवाह करा दोगे, उसी दिन आपका यह घर भी बनकर तैयार हो जाएगा। तब सेठ ने बुढ़िया के बेटे से कहा कि अब मैं अपनी भतीजी के लिए लड़का कहाँ से ढूंढूंगा? क्या तुम मेरे छोटे भाई की लड़की से विवाह करना चाहोगे? तो बुढ़िया का बेटा विवाह के लिए तैयार हो गया। सेठ ने बड़े ही धूमधाम से अपनी भतीजी का विवाह बुढ़िया के बेटे से कर दिया और उसे खूब सारा दान दहेज भी दिया। बुढ़िया का बेटा धन, ज्ञान, पत्नी और दहेज लेकर खुशी खुशी घर की ओर चल दिया। जब वह गांव के पनघट पर पहुंचा तो पनिहारी ने भागी भागी बुढ़िया के पास गई और बोली कि अरे बुढ़िया, तेरा बेटा आ रहा है, साथ में बहू भी ला रहा है और खूब सारा धन भी ला रहा है। बुढ़िया पनिहारिनों से बोली कि अरे क्यों जले पर नमक छिड़कती हो, मेरे बेटे को गए तो बहुत दिन हो गए हैं, न मालूम कहाँ होगा। तो पनिहारी ने बोली कि अरे बुढ़िया, हम सच कह रहे हैं। तभी बुढ़िया को उसके बेटा बहुत दूर से आते हुए दिखाई दिए। उसने झट से आरती की थाली जमाई, बेटा बहू को गाजे बाजे के साथ घर के भीतर लिया। पूरे गांव में उसने लड्डू बांटे। उसका घर अनधन के भंडार से भर गया। तभी बुढ़िया का बेटा अपनी माँ से बोला कि माँ, मैं काकी की बेटी से मिलकर आता हूँ। बुढ़िया को बड़ा ताज्जुब हुआ कि यह तो अभी अभी आया है, इसे कैसे पता चला कि इसकी काकी को लड़की हुई है। बुढ़िया का बेटा काकी के घर गया। उसने काकी से कहा कि काकी काकी मेरी छोटी बहन कहाँ है? काकी ने कहा कि बेटा वह झूले में सो रही है। बुढ़िया का बेटा बहन के पास गया और उससे पूछने लगा, जरा यह तो बता मुझे कार्तिक मास के स्नान का फल कब मिलेगा? तभी वहां आकाशवाणी हुई। आकाशवाणी ने कहा कि तुझे ज्ञान मिला, धन मिला, पत्नी मिली, दहेज मिला और फिर भी पूछता है कि मुझे कार्तिक मास के स्नान का फल कब मिलेगा। यह सुनकर बुढ़िया का बेटा खुश हो गया। कार्तिक की सभी कथा कहानियों के साथ में तैंतीस कोटि देवी देवताओं की कहानी भी जरूर सुननी चाहिए। आइए अब हम तैंतीस कोटि देवी देवताओं की कहानी सुनते हैं। एक बार बहुत छोटा सा गांव था। उस गांव में एक ब्राह्मण अपनी पत्नी और अपनी कुंवारी बहन के साथ रहता था। ब्राह्मण विष्णु भगवान के मंदिर में सेवा देता था। उस मंदिर में जो भी चढ़ावा आता था उसी से उनके परिवार का भरण पोषण होता था। उस ब्राह्मण की बहन बड़ी ही धार्मिक प्रवृत्ति की थी। उसकी उम्र बारह साल की रही होगी, लेकिन वह सभी देवी देवताओं की पूजा पाठ, व्रत उपवास किया करती थी। वह रोज सुबह जल्दी उठकर स्नान करती, सूर्य नारायण भगवान को अर्घ्य देती, तुलसा जी को सींचती, दिया बाती करती, बड़ पीपल, आंवला, केले के पेड़ और शीतला माता को सींचती, पथवारी माता को सींचती, घी का दीपक जलाती, भगवान शंकर, पार्वती, गणेश जी की पूजा करती, राधा कृष्ण भगवान के दर्शन करने जाती। उसके बाद ही वह भोजन करती थी। यही उसका नित्य का नियम था। ब्राह्मण की बहन का नाम सावित्री था। इस तरह वह कार्तिक, वैशाख, माघ मास और पुरुषोत्तम मास में स्नान करती। तीन सौ पैंसठ दिन में एक दिन भी ऐसा नहीं जाता था जब वह सभी देवी देवताओं को न पूजती हो। उसके ऊपर कोटि देवी देवताओं का आशीर्वाद था। देखते ही देखते सावित्री बारह साल की उम्र में ही सुंदर युवती का रूप ले लिया। वह किसी उर्वशी से कम नहीं लगती थी। वह बहुत सुंदर कंचन जैसी काया वाली, सोने जैसे बाल वाली, नीली नीली तिरछी चितवन जैसी आंखों वाली, हिरनी जैसी चाल वाली, रंग ऐसा कि गुलाब का फूल भी शर्मा जाए। पूरे गांव भर में उसकी सुंदरता की चर्चाएं होने लगी। गांव में कुछ लोग उसके लिए अच्छा कहते तो कुछ लोग ताने देते, लेकिन सावित्री को उन सब की बातों से कोई लेना देना नहीं होता था, क्योंकि वह पवित्र साफ मन की थी। तब एक दिन उड़ती उड़ती खबर सावित्री के भाई और भाभी तक भी पहुंची कि अरे तुम्हारी बारह साल की बहन इतनी सी उम्र में यौवन अवस्था को प्राप्त हो गई, तुम लोग इसके जल्दी से हाथ पीले करो, नहीं तो यह किसी के साथ भाग जाएगी, तुम लोग किसी को मुंह दिखाने लायक नहीं रहोगे। जितनी मुंह उतनी बातें होने लगी। उस दिन भैया भाभी को पूरी रात नींद नहीं आई। तब उसी रात्रि को भाभी ने अपने पति से कहा, कि आप अपनी ननद को कहीं छोड़ आइए या फिर किसी कुएं तालाब में धक्का दे दीजिए। अब इस घर में या तो मैं रहूंगी या आपकी बहन रहेगी। मुझसे रोज रोज गांव वालों के ताने सुने नहीं जाते। तब पति ने कहा कि भगवान चिंता मत कर, मैं कल ही इसे ले जाकर किसी कुएं तालाब में धक्का दे आऊंगा। उनकी यह सारी बातें सावित्री दूसरे कमरे में सुन रही थी। सुबह जब सावित्री सोकर उठी तो उसके भाई ने कहा कि सावित्री तुम जल्दी से तैयार हो जाओ, मैं तुम्हें नाना मामा के घर छोड़ आऊंगा। कुछ दिन तुम नाना मामा के घर रहना। सावित्री ने रात में ही अपने भाई भाभी की सारी बातें सुन ली थी। उसे यह भी मालूम था कि उनका कोई रिश्तेदार नहीं, न दूर का नहीं पास का। फिर भी सावित्री खुशी खुशी अपने भाई के साथ पैदल पैदल चलने को तैयार हो गई। भाई अपनी बहन को लेकर चल दिया। चलते चलते दोपहर से रात्रि हो गई। रात को वे एक वन में पहुंचे जहां एक मंदिर था। मंदिर के पास ही कुआं और एक सरोवर भी था। भाई ने मन ही मन सोचा कि रात्रि में इसी मंदिर में विश्राम कर लेता हूँ। जब अर्धरात्रि को मेरी बहन सो जाएगी तो मैं इसी कुएं में धक्का दे दूंगा। तब भाई ने अपनी बहन से कहा कि सावित्री रात बहुत हो गई है, आज की रात्रि हम इसी मंदिर में विश्राम कर लेते हैं, सुबह होते ही नाना मामा के घर चलेंगे, इसलिए तुम भी यहीं मंदिर में सो जाओ। सावित्री पूरे समय तुलसी जी की माला जपती रही। भाई अपनी बहन के सोने का इंतजार करता रहा। अर्धरात्रि में भाई को गहरी नींद आ गई। उसके बाद सावित्री भी सो गई। सुबह चार बजे सावित्री उठी, सरोवर में स्नान करी, सूर्य नारायण भगवान को अर्घ्य दिया तो सूरज भगवान ने अपनी किरणें उसके ऊपर डाली, जिससे वह कांतिमय हो गई। उसके लाल गुलाबी गाल हो गए, होठ लाल हो गए। फिर उसने तुलसा जी को सींचा तो माता तुलसा ने उसे उजरिया की सच्चे हीरे मोती जड़ी चुनरी ओढ़ाई। फिर उसने शिव पार्वती जी की पूजा करी तो माता पार्वती जी ने उसको मेहंदी काजल बिंदी लगाई। महादेव जी ने उसे चिरंजीव होने का आशीर्वाद दिया। फिर उसने भगवान गणेश की पूजा करी, आरती करी तो गणेश भगवान ने उसे काजू बादाम घी गिरी मगज वाला लड्डू दिया। तो सावित्री गणेश भगवान से बोली कि हे गणेश भगवान, हे गणेश भगवान, आज मुझे एक नहीं दो लड्डू दीजिए, आज मेरे साथ मेरा भाई भी है। तब गणेश भगवान ने सावित्री को पान के पत्ते में रखकर दो लड्डू दिए। फिर उसने शीतला माता, पथवारी माता, बड़ पीपल, आंकड़े, आंवला, पलाश का पेड़ और केले के पेड़ को सींचा तो उन्होंने भी उसे सदा सौभाग्यवती होने का आशीर्वाद दिया। उसका भाई दूर से यह सब कुछ देख रहा था। उसकी आंखें फटी की फटी रह गई।
उसके पांव के नीचे से जमीन और सिर से आसमान जैसे गायब हो गया हो, उसे ऐसे प्रतीत हो रहा था। सावित्री के भाई को अपनी भूल पर बहुत शर्मिंदगी हुई। वह मनी मन पछताने लगा कि मेरी बहन तो देवी स्वरूपा जैसी है और मैं अपनी ही बहन को मारने जा रहा था। इसके ऊपर तो कोटि देवी देवताओं का आशीर्वाद है। वह आसमान की तरफ दोनों हाथ जोड़ते हुए बोला कि हे ईश्वर, आपने मेरी आंखें खोल दी, आपने मुझे मेरी बहन की हत्या करने से बचा लिया। फिर वह अपनी बहन के पास आया और उसने अपनी बहन को गले से लगा लिया और बोला कि बहन घर चल, अब हम कहीं नहीं जाएंगे। घर आने के बाद उसने अपनी पत्नी को पूरी बात बताई। तब एक दिन उस नगर के राजा के बेटे का रिश्ता उनकी बहन के लिए आया। विवाह की पूरी व्यवस्था राजा रानी ने करी। पूरे गांव वाले जो पहले सावित्री के लिए भला बुरा कहते थे, वे आज उसकी बड़ाई कर रहे थे। वे सभी कह रहे थे कि हम तो पहले ही जानते थे कि यह सावित्री किसी बड़े घर में ही शादी होकर जाएगी। हे कोटि देवी देवताओं, जैसे आप सावित्री के ऊपर टूटे वैसे सबके ऊपर टूटना, कहानी कहने वाले के ऊपर, सुनने वाले के ऊपर और हुकारा भरने वाले के ऊपर। कार्तिक स्नान के फल की कहानी। एक बार बहुत छोटा सा गांव था। उस गांव में दो पड़ोसनी थी। उनमें एक गरीब और एक अमीर थी। गरीब पड़ोसन बड़ी ही धार्मिक प्रवृत्ति की थी। वह हर साल कार्तिक मास में तारों की छांव में स्नान करती, सूर्य नारायण भगवान को अर्घ्य देती, तुलसी जी को सींचती, पुनः शाम को तुलसी जी में दीप दान करती और तारों की छांव में व्रत खोल लेती थी। अपनी सामर्थ्य अनुसार दान पुण्य भी करती थी। जबकि अमीर पड़ोसन बड़ी ही झगड़ालू घमंडी प्रवृत्ति की थी। वह कोई व्रत उपवास नहीं करती थी। एक बार उनके गांव में अकाल पड़ गया। कई सालों से बारिश नहीं हुई, तो गांव के सभी लोगों को पीने का पानी लाने के लिए कई कोस दूर जाना पड़ता था। तब अमीर पड़ोसन भी गरीब पड़ोसन के साथ पानी लेने पैदल पैदल जा रही थी। तभी भगवान विष्णु ने और माता लक्ष्मी ने उनकी परीक्षा लेनी चाहिए। उन्होंने वृद्ध दंपति का वेश बनाकर उनके रास्ते में जाकर बैठ गए। जब वे दोनों पड़ोसनें पानी लेकर घर जा रही थी तो वृद्ध वेश में विष्णु भगवान ने उनसे पीने का पानी मांगा, तो अमीर पड़ोसन ने झट से मना कर दिया और बोली कि अरे, हम इतनी दूर से पीने का पानी लाए हैं और तुझे पिला दे, मैं तो तुम्हें पानी नहीं पिलाऊंगी। अगर तुम्हें पानी ही पीना है तो तुम खुद क्यों नहीं चले जाते। तब बुजुर्ग वेश में विष्णु भगवान बोले कि बेटी, मैं बहुत बूढ़ा बीमार हूँ, चल फिर नहीं सकता।
प्यास भी मुझे बहुत जोर की लग रही है। अगर अब मैं चल कर जाऊंगा तो प्यास से ही तड़प कर मर जाऊंगा। इतना सुनने पर भी अमीर पड़ोसन ने पानी नहीं पिलाया। तभी पीछे पीछे आ रही गरीब पड़ोसन ने उनकी सारी बातें सुन ली। उसने कहा कि बाबा, मेरी मटकी का जल पी लो, मैं और जल भर लाऊंगी। वह वृद्ध व्यक्ति वेश में विष्णु भगवान बोले कि बेटी, यहीं पास में मेरी झोपड़ी है, क्या तुम मेरी झोपड़ी में भी पीने का एक मटका पानी भर दोगी? तो गरीब पड़ोसन बोली कि हाँ बाबा, आप चिंता मत करो, मैं रोज आपकी झोपड़ी में पीने का एक मटका पानी भर दिया करूंगी। तब गरीब पड़ोसन ने वृद्ध दंपति वेश में विष्णु भगवान और माता लक्ष्मी को पानी पिलाया, उनकी झोपड़ी में पीने का पानी का मटका भरा। उसके बाद वह दोबारा पानी भरने के लिए कई कोस दूर गई। इस तरह पूरे कार्तिक मास में वह ऐसा करती रही। तब एक दिन वृद्ध दंपति ने गरीब पड़ोसन से कहा कि बेटी, तुमने पूरे कार्तिक मास में हमारी झोपड़ी में पीने का एक मटका पानी भरा। बेटी, मैं तुम्हें कुछ इनाम में देना चाहता हूँ। बेटी, मेरे पास तीन कलश हैं, एक चांदी का, एक सोने का और एक मिट्टी का। तुम इन तीनों में से जो भी कलश चाहो तुम ले जा सकती हो। तो गरीब पड़ोसन ने सोचा कि मैं सोने और चांदी का कलश लेकर क्या करूंगी, तो उसने मिट्टी का कलश उठा लिया। वृद्ध वेश में भगवान विष्णु यह देखकर बहुत प्रसन्न हुए। उसके बाद गरीब पड़ोसन मटकी लेकर घर आई। उसने मटकी को उल्टा रख दिया और रात्रि में सो गई। सुबह जब वह सोकर उठी तो उसने उसी मटकी में पानी भरने के लिए उठाया तो उसके नीचे से उसे खूब सारे सोने चांदी हीरे मोती का ढेर मिला। गरीब पड़ोसन कुछ ही दिनों में अमीर हो गई। जब उसकी अमीर पड़ोसन को पता चला तो वह गरीब पड़ोसन के पास भागी भागी आई और अमीर होने का राज पूछने लगी। गरीब पड़ोसन बड़ी ही भोली थी, उसने पूरी सच्चाई बता दी। उसी समय अमीर पड़ोसन वृद्ध दंपति की झोपड़ी पर पानी का मटका भर कर लेकर गई और बोली कि अरे बाबा, मुझे माफ कर दो, मैंने आपको पानी पिलाने की मना करी थी, बाद में मुझे अपनी गलती का एहसास हुआ, तो मैं आज आपके लिए पीने का पानी का मटका लाई हूँ। वृद्ध दंपति वेश में विष्णु भगवान और माता लक्ष्मी मंद मंद मुस्कुराने लगे और बोले कि बेटी कोई बात नहीं, अगर पानी ले ही आई हो तो हमारे मटकी में पानी भर दो। अमीर पड़ोसन ने उनकी मटकी में पानी भर दिया और खुद की खाली मटकी को जानबूझकर दीवार के अड़ा कर के फोड़ दिया और झूठ मूठ में रोने लगी। वृद्ध व्यक्ति वेश में विष्णु भगवान ने पूछा कि बेटी, मटकी ही तो फूटी है, तुम क्यों रोती हो? तो अमीर पड़ोसन बोली कि बाबा, मेरी सास और ननद बहुत खराब हैं, वो मुझे मटकी के लिए बहुत ताने देगी और मेरे साथ झगड़ा करेगी। वृद्ध व्यक्ति वेश में भगवान विष्णु ने पता लगा लिया कि इसके तो कोई सास ननद ही नहीं है और मटकी फोड़ने के पीछे का रहस्य भी पता लगा लिया। तब वृद्ध व्यक्ति वेश में विष्णु भगवान बोले कि पुत्री, मेरी झोपड़ी में तीन मटकियां पड़ी हैं, तुम उनमें से कोई भी एक मटकी ले जाओ। तब अमीर पड़ोसन ने देखा कि वहां एक चांदी की, एक सोने की और एक मिट्टी की मटकी पड़ी थी। अमीर पड़ोसन मन ही मन सोचने लगी कि मेरी पड़ोसन तो बड़ी ही पागल थी जो मिट्टी की मटकी लेकर गई थी, मैं तो सोने की मटकी लेकर जाऊंगी। तब अमीर पड़ोसन सोने की मटकी लेकर घर आई। उसने भी उस मटकी को उल्टा करके रख दिया। पूरी रात अमीर पड़ोसन को नींद ही नहीं आ रही थी, यह सोचकर कि उसके पास भी बहुत सारा धन हो जाएगा। सुबह जब वह सोकर उठी, उसने सोने की मटकी उठाकर देखी तो वहां बहुत सारे जहरीले सांप, बिच्छू, कीड़े ही कीड़े हो गए, पूरे घर में फैल गए। वह भागी भागी उस वृद्ध व्यक्ति की झोपड़ी पर गई, लेकिन वहां न कोई झोपड़ी थी और न ही कोई वृद्ध दंपति था। चारों तरफ धूल ही धूल उड़ रही थी। अमीर पड़ोसन वहीं बैठकर रोने लगी कि तभी वहां आकाशवाणी हुई। आकाशवाणी ने कहा कि अरे लालची औरत, तूने अपनी जिंदगी में किसी का भला नहीं किया, न कभी किसी प्यासे को पानी पिलाया, न किसी भूखे को भोजन खिलाया, न किसी नंगे को वस्त्र उड़ाए, न ही तूने कोई व्रत उपवास दान पुण्य किया। अब मैं तेरे घर में से सांप बिच्छू की माया तभी हटाऊंगा जब तू अपने धन में से आधा धन गरीबों को दान करेगी। तब अमीर पड़ोसन ने अपने धन में से आधा धन गरीबों में दान किया। तभी भगवान विष्णु ने उसके घर में से सांप बिच्छू की माया हटाई। हे विष्णु भगवान, जैसे आपने गरीब पड़ोसन को कार्तिक मास के स्नान का फल दिया, वैसे सबको देना। कहानी कहने वाले को, सुनने वाले को और हुक्कारा भरने वाले को।